Subscribe and press the bell icon to never miss a video from NYOOOZ.
अगर तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो मित्रों, मैं आपसे कह सकता हूं, ओबीसी को यहां से वैसे ही भागना पड़ेगा जैसे हैदराबाद से निजाम को भागने के लिए मजबूर होना पड़ा था। और यही कहने के लिए आए हैं, भारतीय जनता पार्टी सुरक्षा सबको देगी, लेकिन अराजकता फैलाने की छूट किसी को नहीं देगी। और यही कहने के लिए आज मैं आपके पास आया हूं।
अरे आज इनका जवाब कौन दे रहा है मुल्क में? एक और एक एक आया, आज एक और आया। वो कैसे कैसे की कपड़े पहनता है, तमाशे का दिखता है, किस्मत से चीफ मिनिस्टर भी बन गया। कह रहा है निजाम की तरह ओवैसी को भगाऊंगा। अरे तू क्या, तेरी हैसियत क्या, तेरी दिशा क्या? तेरे जैसे 56 आए चले गए। अरे ओवैसी तो छोड़ो, ओवैसी की आने वाली 1000 नस्लें भी इसी मुल्क में रहेंगी, तुझसे लड़ेंगी, तुझसे मुकाबला करेंगी, तुझे भगाएंगी। हम भागने वालों में से नहीं है।
उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर जो हिंदुस्तान के संविधान के ऊपर हल्फ लिया है, ओथ लिया है, कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर ओथ लेकर वो हैदराबाद को टपक गए। बेचारे उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कह रहे हैं कि अगर तेलंगाना में बीजेपी की गवर्नमेंट बनेगी तो ओवैसी को भगा देंगे, जिस तरह निजाम को भगाए थे। मैं इनको ये पूछ रहा हूं, ये भगाना, ये भगड़ों की बात तुम कब से कर रहे हो? भगा देंगे? ये मुल्क आपका है, मेरा नहीं है। चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश, तुम चीफ मिनिस्टर हो, जरा चीफ मिनिस्टर की जबान में बात करो, उस ओहदे का वकार रखो, कभी तो देख लो, पढ़ लो। इनके चीफ मिनिस्टर, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में हर साल 150 बच्चे मरते हैं इंसेफेलाइटिस से। बच्चे मर रही होगी। तुम्हारे गोरखपुर के दवाखाने में ऑक्सीजन नहीं है, तुमको वहां की फिक्र नहीं, तुम यहां आ रहे हो, यहां आकर हमको नफरत की दीवार खड़ा करने की बात कर रहे हैं। बहरहाल ये भगाने भगाने की बात, गर्दन काटने की बात, ये नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी की जबान यही है, हम जीते तो भगा देंगे। कितनों को भगाएंगे भाई आप? हम लोग इस मुल्क में मुसलमान आबादी क्या है? कितनों को भगाएंगे आप? नहीं भगाएंगे, कोई भागने वाला नहीं है। जब तक जिंदा रहेंगे इंशाअल्लाह ताला हिंदुस्तानी मुसलमान बनकर रहेंगे, अल्लाह की इबादत करते रहेंगे, हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के राइट्स के लिए लड़ते रहेंगे। मोदी से लड़ेंगे, योगी से लड़ेंगे, शाह से लड़ेंगे, बीजेपी से लड़ेंगे, आरएसएस से लड़ेंगे, राहुल को हराएंगे, मोदी को हराएंगे, नायडू को साइकिल पर बिठाकर वापस विजयवाड़ा भिजाएंगे।